प्याज की बरही कीमतों से जल्द मिलेगी रहत। जानिये कब गिरेगी प्याज की कीमत? सबजियों के बढ़ते दाम से आम जनता को लगातार जटका लग रहा है। खादे पदार्थों की बढ़ती कीमत के कारण, अक्टूबर में महंगाई दर RBI के दायरे से बाहर चली गई। ऐसे में अब प्याज की कीमतों को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। उपभुकता मामलों के मंत्राले के वरिष्ट अधिकारियों ने कहा कि आने वाले सप्ताहों में प्याज की कीमतों में कमी आने की उम्मीद है क्योंकि खरीफ की नई फसल की आवक शुरू हो गई है। अधिकारी ने बताया कि मौजूदा समय में प्याज की ओसत अखिल भारतिय खुद्रा कीमत 54 रुपए प्रति किलो है और पिछले महीने सरकार द्वारा प्रमुक उप्भोक्ता केंद्रों में प्याज की सबसिडी वाली विक्री के बाद कीमतों में गिरावट आई है। दरसल इस साल रब्बी फसल में प्याज का प्रोडक्शन कम होने और मानसून में प्याज की फसल भरबाद होने के कारण इसकी कीमतों में तेजी आई थी. सरकार ने अक्टूबर में सबसिडी रेट पर प्याज बेचने का फैसला लिया था. सरकार ने बफर स्टॉक में रखें प्याज को 35 रुपे प्रती किलोग्राम के सबसिडी रेट पर बेचना शुरू किया था यह फैसला प्याज की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने के लिए लिया गया सरकार के पास प्याज का 4,50,000 टन बफर स्टॉक है इसमें से 1,50,000 टन प्याज की बिक्री हो गई है सरकार प्याज की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए सप्लाई की ओर ध्यान दे रही है इसके लिए सरकार पहली बार रेलवे के कांदा एक्स्प्रेस टेन के माध्यम से प्याज के बफर स्टॉक की सप्लाई करेगी रेलवे द्वारा जारी सप्लाई तब तक चालू रखेंगे जब तक प्याज की कीमत कंट्रोल में ना हो जाए। दिल्ली, चेननई और गुवाहटी में रेल के जरीए आपूर्ती, पिछले कुछ दिनों में सरकार ने रेल के जरीए 4850 टन प्याज की सप्लाई की। ये सप्लाई दिल्ली, चेननई और गुवाहटी में हुई। वहीं दिल्ली के कई मंडियों में 3170 टन प्याज की सप्लाई हुई। नफेद ने उम्मीद जताई कि दिल्ली में 730 टन प्याज की सप्लाई रेल रेक के जरीए होगी। हाल ही में प्याज की कीमतों में तेजी देखी गई थी क्योंकि छट पूजा के कारण मजदूर छुट्टी पर थे और मंडियों में समान्य कारोबार नहीं हो रहा था, हालांकि अब इसमें सुधार होने लगा है। वहीं सूत्रों ने बताया कि खरीफ प्याज की फसल अब चैनल सब्सक्राइब करें। अब घर बैठे BSC Agriculture सिलिबस की किताबें मंगाने के लिए हमारी वेबसाइट भारतीभंडार.com विजिट करें।